नवस्कार मैं सारदा पांडे आसान जिन्दकी किस इपीसोड में आपको स्वागत करती हूं जैसा कि बसंत पंचमी पर्व आने वाला है बसंत पंचमी से ही जैसे कि छे रित्मों होती है तो ये बसंत पंचमी जो रितु है ये शुरू हो जाएगी तो यह चयत किनवरात्री तक चलती है बसंतरी तू और ए रितुओं का राजा है बसंत्पंचमी ओसे मैं आपको वीडियो दे चुकी हूँ पर इस वीडियो को मैं उन लोगों के लिए दे रही हूँ जिनको बहुत सारे महूरत की जरूरत है बहुत सारे वह कार्य करना चाहते हैं साधी का ब्याह का वह बहुत सारे मुहूरतों का उनको जरूरत है वैसे खरमास समाप्त होने बाद बहुत अच्छे-च्छे मुहूरत भी आ रहे हैं लेकिन बसंत पंचमी एक ऐसा पर्व है जो अबूज पर्व है और इसमें अमित सिध्धी योग का भी निर्मार होता है सिर्फ इसी साल नहीं हर साल जब बसंत पंचमी पर्व पढ़ता है उस पर्व में अमित सिध्धी योग भी पढ़ता है वो योग भी रहता है फिर उसके बाद बसंत पंचमी जो पर्व है बसंत पंचमी पर्व दोस रहित है यानि कोई भी इस पर्व में अबु जमुहूर्ट बोलते हैं इसी प्रकार से अच्छे तितिया का भी मानने है तो ऐसी मानता है कि वसंत पंचमी के दिन कोई भी सुभकार्य किया जा सकता है कोई भी सूबकार किया जा सकता है वैसे अच्छे तितिया पर भी किया जा सकता है तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि बसंत पंचमी पर ऐसा क्या क्या कर सकते हैं तो यह जो बसंत पंचमी का जो मैं वीडियो बना रही हूं यह हर साल के लिए है. यानि अमित सिद्धी योग बसंत पंचमी पर पढ़ता ही है और बसंत पंचमी तिथी माग महिने के सुकल पक्ष की पंचमी पर पढ़ता है जिसमें कि गुप्त नवरात्री चलती रहती है तो बसंत पंचमी तिथी दोस रहीत रहता है यानि दोसों से मुक्त रहता है कोई दोस इस तिथी में नहीं होता है जैसे अच्छे तिथिया में होता है तो अच्छे तिथिया के यहां तक मानता है कि उस अच्छे तिथिया के दिन बहुत सारी साधियां बिना किसी महूर्त के होती हैं बहुत सुभ मुहुर्त माना जाता है वैसे ही अबूज मुहुर्त है वसंत पंचमी तो मैं आपको बताओंगे कि वसंत पंचमी पर अब क्या क्या कर सकते हो तो वसंत पंचमी पर नाम करण संसकार बिना पूछे आप कर सकते हो अन प्रासन संसकार भी कर सकते हो जैसे कोई चीज का व्यापार करना चाहते हो, किसी भी चीज का बड़े अस्तर पर छोटे अस्तर पर कुछ भी, तो व्यापार का शुरुवात भी कर सकते हो, उसी प्रकार से किसी प्रकार की खरिद्दारी, जैसे बाहन, पहले तो घोडा हाथी को बाहन मानते थे, आज कल जो बाहन है इसे स्कूटी हुआ बाइक हुआ बुलट हुआ कार हुआ जो भी या क्रिशी से संबंधित कोई भी उपकरण आप खरी सकते हो बाहन खरी सकते हो फ्लेट खरी सकते हो प्लाट खरी सकते हो भूमी किसी प्रकार की यानि कि उपज के लिए क्रिशी के लिए भूमी या किसी त खरीच सकते हो, मानता है कि इन तिथियों में खरीदा हुआ चीज, संग्रह किया हुआ चीज, सुरच्छित और लंबे समय तक आपके साथ सुभता बढ़ाता रहता है और बना रहता है, तो इस पर्व में जैसे आप कोई ब्रत शुरू कर सकते हो, पंचमी तिथि तो है, जैस गुरुवार के दिन बशंद पंचमी है तो अति-सुब है, कोई गुरुवार के ब्रत का उद्यापन करना चाहता है, कोई ब्रत को सुरू करना चाहता है, या कोई आपका विशेश, हवन, पूजन, रुद्राविसे, कुछ भी चीज हो, आप इस दिन करा सकते हो, धार्मी क लिए से गुरु दिच्छा, जो भी आपके आराध हैं उनके मंत्रों का गुरु दिच्छा अपने घर पर अब मुंसर निए किसी भी धार्मी किस्थान में जाके ले सकते हैं तमाम लोग कमेंट करते हैं कि हम गुरु दिछा लिये थे पंडित जी कुछ भी कान में बोले थे उस समय तो याद था फिर भूल गए तो आप ऐसा ना करें पेन और कागज ले जाए या मोबाइल में ही आप लिख लें कि आपको क्या मंत्र दिया गया है आपके देवी जोता से संबंधित तो उस मंत्र का आपको रोज एक माला जाप करना है अगर एक माला जाप नहीं कर सकते हैं तो अपने उंगुलियों पर भी 20 बार इंक्यावन बार जाप कर सकते हैं उसी प्रकार से जैसे कि अबरच्छा सगाई रोका इ मैं इसलिए लगा है कि इन सब चीजों को पन्डित जी करवाएंगी विवाह करना है तो आप तो अपने से करना होगे, उपनायन संसकार यानी जन्याव संसकार लेकिन अबूज और अमित सिध्धी योग के कारण ये दिन काफी महान और पवित्र माना गया है तो ये सब चीजों को आप कर सकते हो उसी तरीके से पहली बार जैसे कि बिवाह की बातचित चल रही है कन्या को देखने जाना है या कन्या पच्छवाले वर को देखने आना है तो इस दिन बहु वर को देखने आ सकते हैं उनको भी पहार दे सकते हैं यानि जिस तरफ बच्चे पाओ करके सोते हो उस तरफ माता का फोटो नहीं होना चाहिए सीर के तरफ होना चाहिए दच्षिड दिवाल में भी नहीं होना चाहिए तो पूर्व की दिवाल में फोटो होनी चाहिए उनक ब्रत रहना चाहते हैं या जो शुबुद्धी प्राप्त करने के लिए ब्रत रहना चाहता है तो आप मीठे चावल बनाएं पीले और मीठे चावल तो अगर हमको तो समय मिलेगा तो आपको वीडियो भी दे दूँग लिए तमाम वीडियो होंगे सर्च करके आप देख वी स एक पाव गुड ले लो उसमें आधा लीटर पानी लगेगा एक पाव चावल गुड में दो चम्म सुध देशी घी और कम से कम बारा से चवद काजू ले लो दो चार इलाइची ले लो तो इनको क्या करो अच्छी तरीके से जब आप पानी रखोगे गरम होने के लिए से हम बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा उसमें घी भी शुरू में डाल दो आधा जब अत्पका हो जाए तब उसमें घी लोंगो गर यह काजू बता रहें इसको अतिस्वादिष्ट बनता है इसको हम भी बनाते हैं इसको गीला नहीं हो यह तने पानी में गीला भी नहीं होगा तो इसको अच्छी तरीके से बना लें फिर मासर सती जी को भोग लगाएं भोग लगाने के बाद प्रसाद माट के ब्रती पेड़ भर इसको खा सकता है बहुत ही स्वादिष्ट बेंजन बनेगा पीले और मीठे चावल उसे तमाम चीज़ें और दिखाएं उसको भी करें म दिर मात आका वीधिवत पूजा करना चाहिए तो आप सभी के लिए बसंत पंचमी परव और जितने भी परव जैसे पन nouallows दन रात्री चली रही हैं इसी में महा सुबता पढ़ाने के लिए बसंत पंच मी परव भी हर साल पढ़ता है इसी समय में तो सभी के लिए मंगल मैं हो ये पर्व सुख मैं हो आप सभी के बच्चे सुबुद्धीवान हो और प्रतिभावान हो खुब पढ़े लिखे उन्नती करें और ऐसे ही आप मारे साथ बने रहे हम आपके साथ बने रहें देखते रहे हैं साथ जिंदगी तब तक के लिए नमस्कार